बीजेपी का मंधन मांडू में चुनावी चिन्तन मांडू में ट्रेनिंग इलेक्शन मैनेजमेंट की विग्निंग कारिकर्ताओं की क्लास बूत के सारे जीत कियास वीडी शिवराज की टीचिंग tactics मीटिंग के साथ कारिकर्ताओं की आउटिंग सादगी का संदेश राजा भोज परिसर से क्या निकलेगा विशेश ठाकरे सभागार में नेताओं के उपदेश कारिकर्ताओं को प्राण पन से जुट जाने का संदेश भारतिय जन्तापार्टी के नेता एक बार फिर मांडू में प्रसिक्षन शिविर के जरिये चुनावी तैयारियों को तेजी देने में जुट गए है सादगी और संस्कृती पर फोकस के साथ शुरू हुई मांडू की इस बैठक में कारेकरताओं को कोशाभाव ठाकरे के नाम से तैयार किये गए हॉल में बड़े नेता उपदेश दे रहे हैं संदेश साफ है चुनाव नस्दीक है चुनावी कम नहीं है लक्ष बड़ा है विपक्ष पूरी तैयारी के साथ चुनाव मैदान में खड़ा है इसलिए बूत मजबूत करने का मन्तर है नेतरत्व के साथ कारेकरताओं का एक बड़ा तंत्र है नेतरत्व की बढ़ गई उम्मीदे हैं विपक्ष का बढ़ता शोर है इसलिए राजा भोज परिसर में जीत के लिए बूत मैनेजमेंट से लेकर शोशल मीडिया, मेनेजमेंट और चुनाव प्रबंधन पर खास जोर है मांडू को बहुत सोच समझ कर चुना गया है मालवा निमाल की 66 सीटों पर फोकस है पिछली बार 66 में से 35 पर कॉंग्रेस जीती थी बीजेपी के पास सिर्फ 28 सीटे बची थी पिछले चुनाव की खाई को भरना है कुछ भी हो इस बार बीजेपी को अपनी कमजोरियों से हर हाल में उबरना है बीजेपी का मन्थन चिंतन से हमेशा अमरत निकलने का दावा है कॉंग्रेस की नजर में बीजेपी को सरकारी खर्च पर परेटन किराना है बैठक तो बस एक बहाना है मांडू के राजा भोज परिसर में बीजेपी कारेकरता, नेता, चुनावी मेनेजमेंट का गुर्ज सीख रहे है सोशल मीडिया और बूत मेनेजमेंट के साथ टीचर की भूमिका में शर्मा शिवराज समेत दिगज, अनुभो और ग्यान को परोस रहे है चुनाव का शंकनाद अभी दूर है, लेकिन देखना ये है कि बीजेपी कॉंग्रिस के दावे बायदों में जनता को क्या मंजूर है अतुल पाठक, स्वराज एक्स्प्रेस भोबा